पिछले एपिसोड में लियू ने चेंगमिंग यू चेन और टैंग को मार दिया था, जिसके बारे में पता चलने पर ची सियाओ बहुत गुस्सा होता है। इधर लियू सिंह कहता है, मैं तुम्हें जरूर खोज लूंगा, और फिर यहाँ से चला जाता है। वहीं ची सियाओ अब हॉल मास्टर के पास जाता है, जिसके बाद हॉल मास्टर वुचेन से किलर को खोजने का ऑर्डर देता है। अब यांग चेन को लगता है यह तीनों मर्डर लियू सिंह ने किया है, क्योंकि लियू सिंह मिस्टीरियस तरीके से यहाँ से भाग गया है। अब इस बात से इनके और स्वॉर्ड मास्टर के बीच बहस होने लगती है, लेकिन तभी वुचेन यहाँ पर आ जाता है और इनको टियानयांग माउंटेन को क्लोज करने का ऑर्डर देता है। अब मास्टर चेंग सभी को समझाता है कि तुम सभी का टियानयांग सिटी में ज्यादा देर तक रहना सेफ नहीं है। लुयुन को खोजने की जिम्मेदारी लॉ एनफोर्समेंट संभाल रहा है। अगर हम ज्यादा समय तक यहाँ रुके रहें फिर ची सियाओ आउटर हॉल को अपने कंट्रोल में ले सकता है। तभी ची सियाओ यहाँ पर आ जाता है और कहता है कि लू यून मर चुका है, इसलिए आउटर हॉल अब हमारे कंट्रोल में होगा। लेकिन इस बात से कोई भी एग्री नहीं करता। यह देख ची सियाओ डिसिप्लिन सिखाने के लिए इन पर अटैक करने जाता है, लेकिन तभी लू यून यहाँ पर आ जाता है, जिसको देखते ही सभी काफी खुश हो जाते हैं। इसके अलावा मास्टर चेंग इसके बढ़े हुए कल्टीवेशन से भी काफी खुश होता है। वहीं ची सियाओ इसे जिंदा देख हैरान हो जाता है। अब यांग चेन इसे अपने बेटे के मर्डर के लिए ब्लेम करने लगता है, जिसके बाद लू यून इस पर अटैक कर देता है और यांग चेन को बहुत ही शानदार टक्कर देता है, जिसकी पावर से यह पूरी जगह डगमगाने लगती है। और लास्ट में लू यून यांग चेन को पीछे हटने पर मजबूर कर देता है। अब यांग चेन और भी गुस्सा होने लगता है और फिर से अटैक करने जाता है, लेकिन तभी वुचेन आकर इनको रोक देता है और फिर सब यहाँ से चले जाते हैं। यह देख ची सियाओ कहता है, अब तो वुचेन भी लू यून को बचाने लगा है, और फिर लू यून को मारने के लिए कुआंग सिंह को यूज करने का डिसाइड करता है। इधर लेई लू यून से उसके बढ़े हुए कल्टीवेशन का सीक्रेट पूछता है, जिस पर लू यून बताता है, मैं एक सीक्रेट जगह पर चला गया था और इसके अलावा मुझे लेवल सिक्स वाला एक पिल भी मिला था। फिर लुयू क्विंग सुआन से कहता है, अगर तुम स्वॉर्ड मॉन्यूमेंट को तोड़ पाओगी तब तुम भी मेरा डायरेक्ट स्टूडेंट बन सकती हो। वहीं रात को हॉल मास्टर लुयुन से बात करने आता है और डाउट करता है कि लियू सिंह ही असली किलर है। तब लुयुन बताता है, मैं लौटते समय उससे मिला था, लेकिन मुझे यकीन है वह किलर नहीं हो सकता। फिर हॉल मास्टर लुयुन को मेडिसिन हॉल में जाने का परमिशन दे देता है, जिसे सुनते ही लुयुन काफी खुश हो जाता है। फिर उसके चले जाने पर यह कहता है, फ्यूचर में तो तुम्हारा मुकाबला मुझसे ही होने वाला है। अब अगले दिन यह सब वानजियान हॉल में वापस लौट जाते हैं, जहां क्विंग चेन लुयुन को बताती है कि सी हाओ ने पांचवें स्वॉर्ड मॉन्यूमेंट को तोड़ दिया है। इसके बाद लुयुन इसे अपना डायरेक्ट स्टूडेंट बनाता है और एक नाइन प्रोफाउंड पिल भी देता है। फिर क्विंग सुयान से कहता है, तुम भी स्वॉर्ड मॉन्यूमेंट को तोड़ने के बाद ऊपर आ जाना। फिर लुयुन सोचता है, एक बार सातों स्वॉर्ड इंटेंट कलेक्ट हो जाए फिर स्वॉर्ड फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद से मेरा रिवेंज शुरू होगा।
अब यहाँ केवल वाटर एलिमेंट वाला स्वॉर्ड मॉन्यूमेंट बचा होता है। फिर कुछ देर बाद क्विंग सुआन भी टास्क कंप्लीट कर देती है और लुयुन का डायरेक्ट स्टूडेंट बन जाती है। तभी लुयुन क्विंग सुयान, सी हाओ और क्विंग यो के स्वॉर्ड इंटेंट को एक्टिवेट कर देता है, जो यहाँ पर बहुत पावरफुल तरीके से कंबाइन होने लगते हैं। फिर क्विंग यो पूछती है कि यह सब क्या था। तब लुयुन कहता है मेरा गोल एक स्वॉर्ड फॉर्मेशन को क्रिएट करना है, लेकिन लास्ट वाला स्वॉर्ड मॉन्यूमेंट भी डिस्ट्रॉय हो जाने दो, फिर मैं तुम लोगों को सब कुछ बताऊंगा। तभी यहाँ पर एक एल्डर आता है और लुयुन को बताता है हॉल मास्टर ने तुम्हें दावत के लिए इनवाइट किया है क्योंकि बाइली कुवांग सेंग आने वाला है। अब क्विंग यो को डाउट हो जाता है कि इसमें कुछ गड़बड़ है क्योंकि यह लोग आज ही यहाँ पर पहुंचे हैं और कुवांग सिंह भी अचानक से आ रहा है। फिर क्विंग सुवान कहती है वह एक मॉन्स्टर के जैसा है। इसके बाद लुयुन सभी के साथ यहाँ पर आ जाता है। तभी कुवांग सिंह भी यहाँ पहुँच जाता है और अब यांग चेन उसके सामने जाता है। यह देख लुयुन सोचता है कुवांग सेंग अभी हेवनली स्पिरिट रिल्म के लेवल पाँच पर है, लेकिन क्या यिंग यांग रिल्म वाले मास्टर को भी टक्कर दे सकता है। यांग चेन कुवांग सेंग से कहता है मेरे और तुम्हारे बीच काफी गैप है, जिस पर कुवांग सेंग कहता है तुम अपनी पूरी पावर का यूज करना। अब यह दोनों अपनी अपनी टैलेंट का यूज करने लगते हैं और इस दौरान कुल चार अटैक होता है जिसमें दोनों एक दूसरे को शानदार टक्कर देते हैं। इसके बाद कुवांग सेंग कहता है इस फाइट से मुझे कुछ फायदा नहीं हुआ। यह सुनकर यांग चेंग परेशान हो जाता है। तब कुवांग सेंग कहता है मैंने तुम्हें पहले ही बताया था तुम अपनी फुल पावर का यूज करना, लेकिन तुमने खुद को रोक लिया। तभी हॉल मास्टर दोनों को शांत कराता है और फिर लुयुन को यहाँ बुलाता है, जिनको देख सभी बात करते हैं ये दोनों वानजियान हॉल के गौरव हैं, अगर इन दोनों ने फाइट किया फिर कोई नहीं बता सकता कौन जीतेगा। इसके बाद हॉल मास्टर कुवांग सिंह को लुयुन के बारे में बताने जाता है, लेकिन तभी कुवांग सिंह इसे बीच में रोक देता है क्योंकि इसे पहले से ही सब कुछ पता है। वहीं हॉल मास्टर अब कुवांग सिंह को भी मेडिसिन हॉल में जाने का परमिशन दे देता है, जहां से दोनों अपने लिए स्पिरिचुअल मटेरियल चूज कर सकते हैं। लेकिन तभी कुवांग सिंह कहता है मैं थक गया हूँ और यहाँ से चला जाता है, जिसके बाद हॉल मास्टर आज की दावत को कैंसिल कर देता है। फिर मास्टर चेंग लुयुन के पास आता है और पूछता है क्या तुम कभी उससे मिले हो, जिस पर लुयुन बताता है कभी नहीं। तब मास्टर चेंग कहता है मुझे उसका बिहेवियर कुछ अजीब लग रहा था क्योंकि उसकी आंखों में कुछ अलग ही फीलिंग दिख रही थी। वहीं चीसियाओ और क्यूमो कुवांग सिंह से मिलते हैं, जहां कुवांग सिंह कहता है लुयुन के साथ तुम्हारा पर्सनल प्रॉब्लम है, इन चीजों में मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है। तब चीसियाओ कहता है लेकिन शायद लुयुन तुम्हारे साथ ऐसा ट्रीट नहीं करेगा, भले ही तुम पोजीशन की चिंता मत करो, लेकिन लुयुन इस बारे में काफी सोचता है, लेकिन फिर भी हम दोनों साथ में काम करें फिर लुयुन को आसानी से हटा सकते हैं, तुम्हें केवल उसे बुरे तरीके से हराना है, जिसके बाद उसका कॉन्फिडेंस खत्म हो जाएगा और वह बर्बाद हो जाएगा।
इस पर कुआंग सिंह पूछता है, मुझे यह कब करना है? तब ची सियाओ कहता है, इसके लिए कोई चांस खोजना होगा। तब कुआंग सिंह कहता है, मैं केवल लू यून को बीट करूंगा, इसके अलावा मैं किसी चीज में इन्वॉल्व नहीं होना चाहता। वहीं लू यून अब मेडिसिन हॉल में जाता है, फिर सोचता है क्वीन टियान पर बैटल में टियान चेंग बुरी तरह जख्मी हो गया था, शायद मुझे यहाँ कोई स्पिरिचुअल मटेरियल मिल जाए जो हिडन इंजरी को हील कर सके। इसके बाद लू यून अंदर जाता है और कुछ स्पिरिचुअल मटेरियल कलेक्ट करने लगता है। तभी इसे एक पावरफुल ऑरा नजर आता है। फिर लू यून जाकर इसे तुरंत ले लेता है, जो असल में लेवल एट वाला वॉइड स्पिरिट फ्लावर होता है, जो वॉइड यिन मिस्टी ग्रास के साथ एक प्योर पावर रिलीज करता है और सोल वाली इंजरी भी हील कर सकता है। इसके अलावा यह कल्टीवेशन के लिए भी सूटेबल है। अब लू यून चारों तरफ खोजता है, लेकिन वह इसे कहीं भी नहीं मिल पाता। इसके बाद लू यून वापस आने लगता है, लेकिन तभी कुआंग सेंग इसे रोकता है और एक स्पिरिचुअल मटेरियल दिखाते हुए पूछता है, कहीं तुम इसे तो नहीं खोज रहे थे? यह देखते ही लू यून कहता है, यही तो बॉयड यिन मिस्टी ग्रास है, जिसे बॉयड स्पिरिट फ्लावर के साथ कंबाइन करने पर लेवल नाइन वाला स्पिरिचुअल मटेरियल बन जाएगा। इसके बाद लू यून इसे कुआंग सेंग से मांगता है। इस पर कुआंग सेंग कहता है, अगर तुम इसे लेना चाहते हो तब इसके लिए तुम्हें मेरे साथ फाइट करना होगा, अगर तुम जीत गए तो यह तुम्हें मिल जाएगा। यह सुनकर लू यून इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है। वहीं खुद हॉल मास्टर भी दोनों की बैटल के लिए एक्साइटेड है, क्योंकि वह भी देखना चाहता है दोनों में कौन ज्यादा पावरफुल है। इधर रिक्रूटमेंट डिवीजन के स्वॉर्ड मास्टर परेशान हैं और किसी को समझ नहीं आ रहा कि क्या होने वाला है। वहीं खुद लू यून भी जानता है इसका कल्टीवेशन कुआंग सेंग से कम है, लेकिन फिर भी उसका सामना करने के लिए तैयार होता है। वहीं कुआंग सेंग ची सियाओ और क्यूमो से पूछता है कि तुम्हें कैसे पता लू यून इस मटेरियल को खोज रहा था। इस पर क्यूमो कहता है, मेडिसिन हॉल को इंटरनल अफेयर डिवीजन ही मैनेज करता है, हम सीक्रेटली वहां कुछ भी कर सकते हैं। इस पर कुआंग सेंग कहता है, यह तो हॉल की सिक्योरिटी के लिए होना चाहिए था, जबकि तुम इसे पर्सनल इंटरेस्ट के लिए यूज कर रहे हो। अब मुझे सब कुछ समझ आ गया। फिर ची सियाओ कहने लगता है, यह सब तुम्हारी हेल्प के लिए है, इस तरीके से तुम हॉल मास्टर की पोजीशन आसानी से पा सकते हो। जिस पर कुआंग सेंग कहता है, फिर भी मुझे इसकी जरूरत नहीं है, और यहाँ से चला जाता है। अगले दिन इन दोनों की फाइट देखने के लिए सब काफी एक्साइटेड होते हैं। इसके कुछ देर में कुआंग सेंग भी यहाँ पर आ जाता है और कुछ देर वेट करने के बाद लुयुन भी यहाँ पर पहुँच जाता है। अब सभी को लगता है यह फाइट बहुत ही अमेजिंग होने वाली है। इसके बाद लुयुन अपनी तलवार भी निकाल लेता है, लेकिन तभी कुआंग सेंग गिव अप कर देता है, जिसे देख सब काफी हैरान हो जाते हैं और कोई भी समझ नहीं पाता कि ऐसा क्यों कर रहा है। तब कुआंग सेंग इनको दो रिकॉर्डिंग जेट दिखाता है, जिसमें ची सियाओ और क्यूमो की सारी बातें रिकॉर्ड होती हैं। फिर कुआंग सेंग कहता है, मैंने यह सब ची सियाओ और क्यूमो को इन्वेस्टिगेट करने के लिए किया था। यह देख दोनों कहने लगते हैं, यह सब झूठ है, लेकिन हॉल मास्टर इनकी कुछ नहीं सुनता और दोनों को पनिशमेंट देने लगता है। इसके बावजूद भी दोनों नहीं मानते और यहाँ के बिगड़े हालात के लिए लुयुन को ब्लेम करने लगते हैं। इसके बाद कुआंग सेंग इनसे इसका प्रूफ मांगता है, लेकिन ऐसा कुछ उनके पास नहीं होता। अब हॉल मास्टर दोनों के पोजीशन को डिसमिस कर देता है और लू सिंह से इस बारे में अच्छे तरीके से इन्वेस्टिगेट करने का ऑर्डर देता है और कहता है अगर किसी ने भी लू यून को टारगेट करने की कोशिश की फिर उसे मुझसे कोई नहीं बचा पाएगा। अब लू यून हॉल मास्टर को thank you बोलता है। इसके बाद हॉल मास्टर इसे और कुआंग सिंह को अपने साथ ले जाता है, जहां पर हॉल मास्टर इनको सिक्स मेजर सेक्ट कंपटीशन के बारे में बताने लगता है, जिसमें नॉर्थन वाइल्डरनेस के सभी छह सेक्ट पार्टिसिपेट करते हैं और हर सेक्ट इसमें अपने दो स्टूडेंट को भेजता है। फिर हॉल मास्टर बताता है कि यह कंपटीशन एक महीने बाद होने वाला है, जिसमें मैं तुम दोनों को भेजना चाहता हूँ और यह competition ancient star sect realm में होगा। फिर हॉल मास्टर दोनों को एक एक टोकन देता है, जिसकी मदद से दोनों यहाँ के किसी फॉर्मेशन को इग्नोर कर सकते हैं। यहाँ से जाने के बाद कुआंग सेंग लुयुन को वॉइड यिन मिस्टी ग्रास दे देता है। यह देख लुयुन इसे बताता है यह चीज मेरे लिए काफी कीमती है। तभी कुआंग सेंग इसे अपना मास्क दिखाता है और फिर पता चलता है यही लियू सिंह भी है। इसके बाद कुआंग सेंग बताता है मैंने जब चेक किया फिर पता चला दोनों बाउंटी हंटर ची सियाओ से रिलेटेड हैं, लेकिन मुझे इसका कोई प्रूफ नहीं मिला। फिर बाद में पता चला कि तुम अभी जिंदा हो। उसके बाद ची सियाओ ने मुझे तुम्हारे साथ फाइट करने के लिए इनवाइट किया, लेकिन यह सब मैंने एविडेंस जुटाने के लिए किया था। अब लुयुन कुआन सिंह से कहता है आने वाले कंपटीशन के लिए अगर तुम्हें कुछ भी जरूरत हो फिर मुझसे ले सकते हो, और यहाँ से चला जाता है। वहीं स्वॉर्ड मास्टर लुयुन और कुआंग सिंह के रिलेशन के बारे में जानना चाहते हैं। तब लुयुन कहता है इस बारे में बाद में बताऊंगा, लेकिन तभी क्वान यू यहाँ पर आ जाती है, जिसने वाटर एलिमेंट वाले स्वॉर्ड मॉन्यूमेंट को तोड़ दिया है, लेकिन लुयुन इसे अपना स्टूडेंट एक्सेप्ट नहीं करता और यहाँ से चला जाता है। वहीं अब लुयुन सोचता है क्वान यू का वाटर इंटेंट लेवल नाइन का है, लेकिन उसकी स्वॉर्ड्समैनशिप बहुत ही कम लेवल की है। जब लुयुन अगले दिन बाहर आता है तब पता चलता है क्वान यू ने पूरी रात अपने घुटनों पर बिताया है। फिर लुयुन क्वान यू से कहता है मैंने तुम्हें कल ही बता दिया था। तब क्वान यू इसे एक्सेप्ट ना करने की वजह पूछती है, लेकिन लुयुन इसे कुछ नहीं कहता और फिर यहाँ से चला जाता है। लेकिन क्वान यू भी उसी पोजीशन में रुकी रहती है और कुछ समय के बाद अचानक से बेहोश हो जाती है। यह देख लुयुन इसे एक चांस देने का डिसाइड करता है। इसके तीन दिन बाद क्वान यू होश में आती है। फिर क्विंग सुआन बताती है मास्टर ने तुम्हारे स्पिरिट सी को ठीक कर दिया है और अपना स्टूडेंट भी बना लिया।
अब क्वान यू लुयुन के पास जाती है, जहां लुयुन कहता है मैंने तुम्हारे डिटर्मिनेशन की वजह से एक्सेप्ट किया, लेकिन तुम्हारी कल्टीवेशन अभी भी लो है, इसलिए मैं तुम्हें एक स्टोरेज रिंग देता हूं जिसके अंदर बहुत सारा स्पिरिचुअल मटेरियल और मेरा कल्टीवेशन एक्सपीरियंस है। इसके बाद लुयुन इसे ट्रेनिंग देना शुरू कर देता है, जिसमें क्वान यू धीरे धीरे इंप्रूव होने लगती है और क्विंग सुआन को भी शानदार टक्कर देने लगती है। इसके अलावा क्वान यू स्वॉर्ड फॉर्मेशन का भी टेस्ट देती है, जिसमें वह सभी के होश उड़ा देती है। इसके कुछ समय के बाद इसका सामना कुवांग सिंह से भी होता है, लेकिन वह इसे भी शानदार टक्कर देती है और इसको भी हरा देती है। इस पर लुयुन कहता है तुम्हारे साहस का असली टेस्ट तो अब होने वाला है। फिर दिखाया जाता है एक बहुत ही खतरनाक बिस्ट वेव आया है और वानजियान हॉल भी इसकी चपेट में आया होता है। अब लुयुन भी क्वान यू के साथ किसी जगह पर फंस गया होता है। फिर लुयुन क्वान यू को यहाँ से चले जाने के लिए कहता है और अकेले ही इस प्रॉब्लम का सामना करने चला जाता है, लेकिन क्वान यू यहीं पर उसका वेट करने लगती है। तभी दो स्टूडेंट बाहर निकलते हैं और क्वान यू को पता चलता है लुयुन अंदर फंस चुका है। यह सुनते ही क्वान यू अंदर जाती है, जहां लुयुन बुरी तरह जख्मी होता है और उसका एक हाथ भी कट चुका होता है। फिर क्वान यू इसे यहाँ से लेकर जाने लगती है, लेकिन तभी यहाँ फिर से इन पर अटैक होने लगता है। अब लुयुन क्वान यू को यहाँ से जाने के लिए कहता है, लेकिन क्वान यू यहाँ से नहीं जाती और इसके साथ में रुकी रहती है। फिर कहती है मैं अपने टीचर को मरने के लिए कैसे छोड़ सकती हूँ, इन सब के अलावा आप मेरे दिल में बसते हैं, अगर मुझे यहाँ मरना भी पड़े फिर भी मंजूर है। इस पर लुयुन पूछता है जहाँ तक मुझे पता है सिंगयुन के साथ तुम्हारा मैरिज कॉन्ट्रैक्ट था, लेकिन उस समय तुमने उसे कचरे के जैसा ट्रीट किया और कॉन्ट्रैक्ट भी कैंसिल कर दिया। इस समय मैं फिर से एक कचरे के जैसा हो गया हूँ, लेकिन आज तुम वही सेम चीज क्यों नहीं करना चाहती। तब क्वान यू कहती है तुम उससे बहुत डिफरेंट हो, इस चीज का उसके अच्छे होने या नहीं होने से कुछ फर्क नहीं पड़ता। मैंने उसे ह्यूमिलेट किया ताकि वह गिव अप कर दे, क्योंकि मैं अपनी लाइफ किसी दूसरे के हाथों डिसाइड नहीं होने देना चाहती थी। मैंने जब आपको सुजियान वैली में देखा था, मैं तभी से आपको पसंद करने लगी हूँ। अगर लास्ट में आप यूजलेस भी हो जाएंगे फिर भी मुझे अपने दिल पर डाउट नहीं होगा। मैंने सिंगयुन को छोड़ दिया क्योंकि मैं उसे प्यार नहीं करती थी, जबकि मैं आपसे प्यार करती हूँ और आपके लिए सब कुछ सेक्रीफाइस करने के लिए भी तैयार हूँ, चाहे आज किसी बिस्ट के हाथों ही क्यों ना मरना पड़े। तभी अचानक से बिस्ट इस पर अटैक करने वाले होते हैं, लेकिन तभी लुयुन फॉर्मेशन क्रिएट करके इसे बचा लेता है। फिर पता चलता है असल में लुयुन उसका टेस्ट लेने ड्रीम के अंदर आया है। वहीं क्वान यू भी रियलाइज करती है यह सब केवल एक ड्रीम था। तभी लुयुन यहाँ पर आता है और इसे बाहर ले जाता है। फिर वह क्वान यू, लेफान, लुलिंग और सियान के स्वॉर्ड इंटेंट कंडीशन फॉर्म को एक्टिवेट कर देता है, जिसके बाद ये चारों मिलकर एक स्वॉर्ड फॉर्मेशन बनाने लगते हैं, जो असल में स्वॉर्ड फॉर्मेशन का मोमेंटम बना रहे होते हैं। यह देख विंग सुयान हैरान होती है क्योंकि यह फॉर्मेशन वानसियान पवेलियन के सबसे पावरफुल स्वॉर्ड फॉर्मेशन के बराबर है। इसके बाद इन चारों की बॉडी में एक लाइट एंटर करती है। फिर लुयुन बताता है, यह फोर फॉर्म स्वॉर्ड फॉर्मेशन है और अभी जो लाइट तुम्हारी बॉडी में गई है वह फोर फॉर्म स्वॉर्ड की मोमेंटम है, लेकिन मेरा असली गोल एक स्वॉर्ड फॉर्मेशन को सेटअप करना है। इसके बाद लुयुन बताता है, क्विंग सुयान, क्विंग यो और सी हाओ भी स्वॉर्ड फॉर्मेशन बना सकते हैं, जिसका नाम थ्री टैलेंटेड स्वॉर्ड फॉर्मेशन है। अगर तुम इन दोनों स्वॉर्ड फॉर्मेशन को हाई लेवल पर लेकर चले गए तब एक पावरफुल मार्शल एम्परर को भी मार सकते हो। यह जानकर लेफान काफी हैरान हो जाता है। तभी लुयुन बताता है, यह दोनों स्वॉर्ड फॉर्मेशन एक दूसरे के साथ कंबाइन भी हो सकते हैं और सेवन स्टार असेसिन फॉर्मेशन बना सकते हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। लेकिन अभी तुम लोगों की स्ट्रेंथ बहुत कम है, इसलिए सही समय के आने का इंतजार करो। इसके बाद लुयुन सभी को एक एक स्टूडेंट की जिम्मेदारी देता है जिसको इसने खुद सेलेक्ट किया है और इनको स्वॉर्ड फॉर्मेशन को प्रैक्टिस कराने के लिए बोलता है और इस तरह लुयुन का पहला स्टेप कंप्लीट हो जाता है। अगर आपने पिछला पार्ट मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और अगर आपने अभी तक Anime Recapped को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना।